हेलो गाइस, जैसे कि आप सभी जानते हैं हमारा Steno for all YouTube channel है। बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध कराई जाती है। R S M S S B Rajasthan, UP Bihar police, S I A S I steno के लिए ये बहुत लाभदायक डिक्टेशन है। SSC वाले छात्रों के लिए भी वो भी लिखकर इसका प्रयास कर सकते हैं। साथ ही हम आपको बता देना चाहते हैं हमारी website W Steno for all dot com पर आप इसको टाइप करके अपनी गलतियों का स्वतः मूल्यांकन सॉफ्टवेयर के द्वारा आप अपनी गलतियों का रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी एग्ज़ाम Steno से रिलेटेड जो भी होता है त्रुटियों के आधार पर होता है, गलतियों के आधार पर होता है। जो भी आप गलती करते हैं उसके आधार पर आपकी लिस्ट डिक्लेयर करी जाती है। तो कोशिश करिएगा जीरो परसेंट मिस्टेक के साथ में आप तैयारी करें। सत्रह छः दो हज़ार इक्कीस की ये पहली डिक्टेशन है, सभी करने के लिए तैयार रहें। रेडी। आत्मविश्वास एवं मनोबल व्यक्तित्व विकास के मौलिक सूत्र हैं। इनके अभाव में किसी भी प्रकार की सफलता और सिद्धि के द्वार पर नहीं पहुंचा जा सकता। मनुष्य में विकास की असीम संभावनाएं होती हैं, पर जब तक उसके विचारों पर निराशा, हीनता और भीरुकता का आवरण होगा, तब तक उसे अपनी संभावनाओं और शक्तियों पर विश्वास नहीं हो सकता। हालात मन मुताबिक तो शायद ही कभी होते हैं। फिर कई बार हम एक दो कोशिशों में ही हार मान बैठते हैं। हमारे भीतर का हीरो बाहर निकलने की बाट जोहता रहता है और हम अपनी तरक्की के दरवाजों को बंद किए यह मान बैठते हैं कि अब कुछ नहीं हो सकता। हम में से ज़्यादातर को तुरंत नतीजों पर पहुंचने की जल्दबाजी रहती है। मंजिल ढूंढने में जरा देर हुई नहीं कि हम रास्ते को ही गलत ठहरा देते हैं। इससे उलझनें ही बढ़ती हैं। ज़रूरी है कि हम सिर्फ मंजिल नहीं, पूरी जीवन यात्रा पर ध्यान दें। यह समझें कि नाम, पैसा और कामयाबी एक दिन में नहीं मिलती। हमें लगातार खुद पर काम करना पड़ता है। आधुनिक मनोविज्ञान में श्रेष्ठता की ग्रंथि और हीनता की ग्रंथि पर बहुत अनुसंधान हुआ है। जीवन की प्रगति के लिए इन दोनों ग्रंथियों से मुक्ति प्राप्त करना जरूरी है। सफल एवं संतुलित जीवन के लिए आभार एवं कृतज्ञता के भाव जरूरी हैं। शोध कहते हैं कि हमें रोज दूसरों का आभार व्यक्त करना चाहिए। आभार जताना हमें जीवन की पूर्णता की ओर ले जाता है। यह ना को हाँ, अव्यवस्था को व्यवस्था, भोजन को दावत, मकान को घर और अजनबी को दोस्त बना देता है। दुख की बात है कि ज़्यादातर समय हम मुखौटा ओढ़े रहते हैं, जैसे भीतर होते हैं वैसे ही बाहर बने रहने से बचते हैं, डरते हैं, खुद को छिपाए रहते हैं। आप क्या चाहते हैं और क्या हैं, इसे सम्मान देना सीखें। साहस सबसे ज़रूरी गुण है। इसके साथ ही बिना किसी भी अन्य गुण को जीवन में लाया नहीं जा सकता। वैश्विक महामारी के कारण हिमाचल प्रदेश में पर्यटन उद्योग बुरी तरह प्रभावित हुआ है। होटल कारोबारियों की ही नहीं, वहाँ पर कार्यरत स्टाफ को भी आर्थिक संकट से जूझना पड़ रहा है। इसके साथ ही पर्यटन उद्योग से जुड़े कई लोगों को भी रोजी रोटी का संकट पैदा हो गया है। कोरोना कर्फ्यू में ढील मिलने के बाद जिस तरह पर्यटकों ने हिमाचल की तरह की तरफ रुख किया है, उससे पर्यटन उद्योग से जुड़े लोगों को उम्मीद दिखी है। मैदानी इलाकों में इन दिनों भारी गर्मी पड़ रही है। इसके साथ ही स्वास्थ्य लाभ लेने के लिए भी पर्यटकों ने हिमाचल का रुख किया है। कोरोना कर्फ्यू में ढील मिलते ही प्रदेश के प्रवेश द्वारों पर भारी भीड़ उमड़ने लगी है। बिना कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट के आने के कारण भी अधिक लोग आ रहे हैं। हालाँकि राज्य में आने वाले पर्यटकों के लिए कोविड ई पास पोर्टल पर पंजीकरण करवाना अनिवार्य किया गया है। पहले दिन कई लोग पहले से ही पंजीकरण करवाकर आए थे, लेकिन कई लोगों को मौके पर पंजीकरण कर प्रवेश दिया गया। प्रवेश द्वार पर भीड़ जुटने पर मुख्यमंत्री ने भी चिंता जताई। उनका कहना है कि भीड़ जुटने से कोरोना वायरस का संक्रमण फैल सकता है। इसके लिए उन्होंने प्रशासन को व्यवस्था बनाने के निर्देश दिए हैं। उनका कहना है कि कहीं पर भी भीड़ नहीं जुटनी चाहिए। पर्यटकों को भी चाहिए कि वे कि अनावश्यक भीड़ न जुटाएँ।
हिमाचल आने से पहले ही सभी तरह की औपचारिकताएँ पूरी कर लें। इससे न तो भीड़ उमड़ेगी और उन्हें भी प्रवेश द्वार पर अधिक देर तक नहीं रुकना पड़ेगा। होटल कारोबारियों को भी पूरी तरह सतर्क रहना होगा। किसी भी स्तर पर कोविड नियमों की अवहेलना हो। पर्यटन उद्योग हिमाचल के लिए अहम है। इससे कई लोगों को प्रत्यक्ष व परोक्ष रूप से रोजगार मिलता है। सभी का दायित्व है कि कहीं पर भी नियमों की अनदेखी न हो। सरकार ने साफ कहा है कि नियमों का पालन सभी को करना होगा। यदि कहीं पर लापरवाही होती है तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। यदि भारत सरकार को इंटरनेट मीडिया ट्विटर को लेकर अपना रवैया सख्त करना पड़ रहा है तो इसके लिए यह सोशल नेटवर्क साइट ही जिम्मेदार है। ट्विटर ने अंतिम चेतावनी जारी किए जाने के बाद भी जिस तरह सूचना एवं प्रौद्योगिकी संबंधी दिशा निर्देशों का पालन करने से इनकार किया, उसके बाद भारत सरकार के पास इसके अलावा और कोई उपाय नहीं रह गया कि वह उसके इंटरमीडिएटरी दर्जे को खत्म करने का फैसला करती। इस फैसले को लेकर केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण प्रौद्योगिकी मंत्री रवि प्रसाद ने यह बिल्कुल सही कहा कि यदि कोई विदेशी कंपनी भारत में रहकर यहाँ के नियम मानने से इनकार करती है तो इसे स्वीकार नहीं किया जा सकता। ट्विटर न केवल भारत के नियम कानूनों को मानने से इनकार कर रहा है, बल्कि खुद को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का झंडाबरदार के रूप में पेश करने करके भारत सरकार की आँखों में धूल झोंकने की कोशिश भी कर रहा है। ट्विटर किस तरह शरारत पर उतर आया है, इसका उदाहरण है टूल किट संबंधी भाजपा नेता की ट्वीट पर छेड़छाड़ कर पेश की गई सामग्री के रूप में रेखांकित करना और गाजियाबाद की एक घटना से जुड़ी फर्जी खबर पर मौन साधे रहना।
यह अच्छा हुआ कि उसकी इस हरकत पर उसके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की गई। ट्विटर ने गाजियाबाद की घटना से संबंधित फर्जी खबर की जैसी अनदेखी की, उससे यही साबित हुआ कि फेक न्यूज़ के खिलाफ लड़ाई किया, लड़ाई का उसका दावा पूरी तरह खोखला है। ट्विटर किसी तरह चालाकी दिखा रहा है, इसका पता इससे भी चलता है कि वह कभी तो अपने को महज प्रकाशक करार देते हुए यह दर्शाता है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी की तरह सबको अपनी मनचाही बात ट्वीट करने की स्वतंत्रता है और कभी वह ट्वीट की गई सामग्री की सत्यता परखने लगता है। चूँकि उसके पास ट्वीट की गई सामग्री की सत्यता परखने का कोई तंत्र और तरीका नहीं, इसलिए जब कभी वह ऐसी चेष्टा करता है तो अपने दोहरे चरित्र और दुराग्रह को ही उजागर करता है। आखिर वह Delhi Police की जांच के पहले ही यह कैसे जान गया था कि टूल किट को कांग्रेस की कारस्तानी बताने वाले ट्वीट सही नहीं। ट्विटर यह कहकर कर्तव्य की इतिश्री नहीं कर सकता कि वह तो सूचना संवाद का मंच है, क्योंकि कहीं भी किसी को भी यह अधिकार नहीं कि वह किसी पोस्टर, बैनर और होर्डिंग पर कुछ भी आपत्तिजनक लिखकर उससे अपना पल्ला झाड़ ले। जब प्रत्येक पोस्ट, बैनर अथवा होर्डिंग की भाषा के लिए उसके लगाने, इस्तेमाल करने वाले जिम्मेदार होते हैं, तब फिर ट्विटर अथवा अन्य कोई सोशल नेटवर्क साइट यह कहकर कैसे बच सकती है कि उसके प्लेटफॉर्म पर कोई भी कुछ भी लिख सकता है। यह हमारी डिक्टेशन समाप्त हो चुकी है। आप हमारी वेबसाइट पर जाकर इसको टाइप कर सकते हैं। दूसरी डिक्टेशन के बाद में Google Meet के लिंक के माध्यम से आप जुड़ सकते हैं।